नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्ट पनोज और स्वाइट करता हूँ आपके अपने योट्यूब सनल में जिसका नाम है कावे लेक्ट आज मैं आपके सामने स्रंगार रच से भरी हुई एक ऐसी कविता लेकर के आया हूँ जो आपने आप में एकडम नई ह दोस्तो जीवन की तीन अवस्थाएं होती है बाल्य अवस्था युव अवस्था और व्रद्ध अवस्था दोस्तो जब कोई लड़की जब कोई नारी बाल्य अवस्था से युव अवस्था में प्रिवेस करती है और पहली बार पूर्ड स्रंगार करती है चाहे वो किसी उत में उसके हर अभुसर हर स्रंगार उससे क्या कहता है यह जरा इस कविता के माध्यम से सुनिएगा और आनंद लीजिएगा और पूरा आनंद लेने के लिए कविता के अंत तक जरूर बने रही है और जो भाई मेरे इस चनल पर नए हैं वो कृपया मेरे इस चनल को करते हैं लाइक और शेयर करना ना भूले नमस्कार अगार करते समय सबसे प्रमुक होता है जिसके बिना किसी बिनारी का स्रंगार अधूरा है वह होता है आईना तो देखिए आईना कंगन और यह सारे अहुज़र उससे कैसे बाते करते हैं जरा इन लाइनों में सुनिएगा आईना कहे गया चोड़ियां कहे गया चोड़ियां कहे गयी कंगन की प्यारी खनक कहे गयी तुम वो नहीं जानता था जिसे तुम वो नहीं जानता था जिसे तुम तो जन्नत की कोई परी बन गई आईना कहे गया चोड़ियां कहे गई दोस्तों जब पहले वार पूर्ड स्रंगार में आईना उस लड़की को देखता है तो खुद अचम्मित हो जाता है कि जिसे मैं वर्थों से देखता आया हूं यह वो लड़की नहीं है क्योंकि आज उसका पूरा रोप परिवर्थित हो चुका है तो यह वही एक दर साता है वही एक वर्तालाफ है तो उसी लाइन पे मैं कहता हूं आईना कहे गया चोडियां कहे गई कंगन की प्यारी खनक कहे गई तुम वो नहीं जानता था जिसे तुम वो नहीं जानता था जिसे तुम तो जननत की कोई परी बन गई तुम तो जननत की कोई परी बन गई आईना कहे गया चोडियां कहे गई तेरी जुल्फों की चिल्मन से आँखें तेरी चांद बदरी से मानो निहारा करें तेरी जुल्फों की चिल्मन से आँखें तेरी चांद बदरी से मानो निहारा करें सर्द रातों की काली घटाएं घनी चुनरी तारों से तुम को समारा करें मैं कदेसी नशीली नजर है तेरी हस की कानों की बाली ये क्या कह गई आईना कह गया चोडियां कह गई होथ तेरे गुलाबी गुलाबों से हैं सुर्ख गालों की लाली का शानी है क्या होथ तेरे गुलाबी गुलाबों से हैं सुर्ख गालों की लाली का शानी है क्या शबनमी साम हो तुम समंदर शराबी हुसन का है खजाना जवानी है क्या तेरे अधरों के प्यालों के प्यासे सभी छेड कर नाक की नत ये क्या कह गई छेड कर नाक की नत ये क्या कह गई आईना कह गया चोड़ियां कह गई तेरे हाथों की उंगली की थिरकन से ही तेरे हाथों की उंगली की थिरकन से ही साज बजने लगे ये घटागा रही तेरी बाहों का आगोश अनमोल है तेरी बाहों का आगोश अनमोल है बाज बंद सब को इठला बताये रही तेरे हाथों की उंगली की थिरकन से ही साज बजने लगे ये घटागा रही तेरी बाहों का आगोश अनमोल है बाज बंद सब को इठला बताये रही दरिया के हर मोड का है हुनर हाई करधन कमर की ये क्या कह गई आई ना कह गया चोडिया कह गई अब अंतिम पंक्ति में सुनियेगा कि जब वो राहस्ते से गुजरती है तो राह के पत्थर कैसे उसके चूने से उसके इशपरसे से इठलाते हैं और खिनारी जो फूल लगे हुए है और उनमें जो कलियां खिली हुई है वो कैसे जलती है और शिकायत करती है जरा इस पंक्ति में सुनियेगा गलियां कहती है रोज गुजरा करो रोज आया करो ये महले किशारी गली कह रही तेरे चूने से पत्थर भी इतराते हैं राह की भर जलन से कली कह रही सूल भी फूल बन कर तुम्हें चूते हैं पायलों की ये प्यारी छनक कह रही आईना कह रहा चूडियां कह रही कंगन की प्यारी खनक कह रही तुम वो नहीं जानता था जिसे तुम वो नहीं जानता था जिसे तुम तो जन्नत की कोई परी बन गई आईना कह गया चूडियां कह गई आईना कह गया चूडियां कह गई आईना कहा चूडियां कहूड़र था झाईना कह रहा चूडियां कह रहाद़ Mr. जन्हा二मह्र जागन वहरां